नमस्कार दोस्तों, पूरे विश्व भर में कहीं ना कहीं आपको पावर क्राइसिस जैसी चीजें देखने को मिलेंगी। भारत में भी आप देख रहे होंगे कोल शॉर्टेज की वजह से पावर क्राइसिस आ सकता है, ऐसा बताया जा रहा है। लेकिन इस समय जो सबसे बड़ी समस्या है पूरे विश्व में वो है चाइना के अंदर। चाइना में एक्चुअल में वहां पर क्राइसिस चल रहा है। कई सारी जगह ऐसे एक्सट्रीम मेजर्स लिए जा रहे हैं ताकि यहां पर जो पावर का कंजम्पशन है वो कम किया जाए। लेकिन इसका जो असर है, अब देखिए चाइना के ऊपर अगेन यहां पर साफ दिख रहा है कि जो विश्व है वो काफी हद तक डिपेंडेंट है। बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो कि चाइना के द्वारा बनाया जाता है, अगर वो मैन्युफैक्चर नहीं करेगा तो इसका पूरा इंपैक्ट आपको दुनिया भर में देखने को मिलेगा। यहां पर आप देख सकते हो China's growing power crunch threatens more global supply chain chaos. तो इसके बारे में हम जानेंगे डिटेल से कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है और कौन से सेक्टर के ऊपर यहां पर सबसे ज्यादा इंपैक्ट आ सकता है। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए या फिर StudyIQ dot com पर चले जाइए, वहां पर सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। अब देखिए, इसकी मैं शुरुआत करूं उसके पहले आपको समझना चाहिए कि सप्लाई चेन होता क्या है। देखिए, आज के ज़माने में, ग्लोबलाइजेशन के ज़माने में हर एक देश कहीं ना कहीं दूसरे देश के ऊपर आपको डिपेंडेंट देखने को मिलेगा। तो ग्लोबल सप्लाई चेन एक प्रकार का कॉम्प्लेक्स सिस्टम है जहां पर multi tiered multi dimensional ecosystem आपको देखने को मिलेगा। मतलब कोई भी जो एक पर्टिकुलर सामान है जो आप यूज करते हो, चाहे कोई इलेक्ट्रॉनिक्स हो, लैपटॉप हो, मोबाइल हो, तो उसका कुछ ना कुछ कंपोनेंट किसी दूसरे देश में बनेगा, उसकी पैकेजिंग कहीं और होगी, फाइनल फाइनल असेंबलिंग कहीं और होगी। तो इस तरह का पूरा सिस्टम देखने को मिलता है। तो जाहिर सी बात है, आप सोच के देखो कि अगर एक प्रोडक्ट बनाने में दस कंट्रीज का मदद चाहिए होता है, अगर उसमें से एक भी कंट्री यहां पर प्रॉब्लम में आ गया, चाहे पेंडेमिक के दौरान, डिजास्टर के दौरान, उस, उस फैक्ट्री के अंदर एक्सीडेंट हो गया, तो आप सोचिए एक पर्टिकुलर कंट्री की वजह से जो बाकी का पूरा विश्व है जहां पर, जहां पर उसकी सप्लाई होनी है वो नहीं हो पाएगा। तो ये जो सिस्टम है उसी को हम कहते हैं ग्लोबल सप्लाई चेन। अब यहां पर हो क्या रहा है कि चाइना के अंदर जो पावर क्राइसिस हुआ है, स्पेशली मैं आपको बता दूं कि जो उसका नदर्न पार्ट है, चाइना का जो नदर्न वाला साइड है, वहां पर ब्लैकआउट्स देखने को मिल रहे हैं। कई सारे जो फैक्ट्रीज हैं उसको शट डाउन करना पड़ गया है। इनफैक्ट तीन प्रोविंसेस हैं जिसका नाम है जियांगसू, शिनजियांग, सॉरी शिनजियांग नहीं है, जीजियांग है, इसके अलावा गुआंगडोंग है। तो ये जो तीन प्रोविंस है ये सबसे इंडस्ट्रियलाइज्ड प्रोविंसेस हैं चाइना के। इनफैक्ट इन तीन प्रोविंसेस के द्वारा वन थर्ड जो जीडीपी है चाइना की वो यहीं से आती है। तो वहां पर क्या हुआ है कि काफी ज्यादा शटडाउन करना पड़ गया है फैक्ट्रीज को, जिसकी वजह से यहां पर जो मैन्युफैक्चरिंग किए जाते हैं प्रोडक्ट्स, उन प्रोडक्ट्स को जो एक्सपोर्ट किया जाता है बाहर के देशों में भेजा जाता है, उसके अंदर प्रॉब्लम आ रही है। और इसीलिए जो बोला जा रहा है, मैं आपको बताया ना कि जो ग्लोबल सप्लाई चेन है उसके ऊपर काफी बड़ा इंपैक्ट आ सकता है। और इसको आपको एक और चीज लिंक करके देखना होगा। ऑलरेडी आप देखोगे विश्व के अंदर जो सप्लायर्स हैं वो ग्लोबल चिप क्राइसिस से गुजर रहे हैं। आज के डेट में शायद ही ऐसा कोई प्रोडक्ट होगा जो आप यूज करते होगे जहां पर चिप का इस्तेमाल ना किया जाता हो, क्योंकि हर चीज इलेक्ट्रॉनिक्स से जोड़कर आपको देखनी होगी, चाहे मोबाइल हो, कार्स हो, हर चीज में आपका, आपका चिप का इस्तेमाल होने लगा है। तो वो जो चिप है उसकी शॉर्टेज काफी ज्यादा हो गई थी, तो ऑलरेडी ये प्रॉब्लम चल रही है। प्लस यहां पर पावर की क्राइसिस हो रही है चाइना में, जिसकी वजह से जो चिप का प्रोडक्शन है वो नहीं हो पाएगा, तो हमें फर्दर यहां पर दिक्कत देखने को मिल सकती है। इनफैक्ट यहां पर बताया गया जो नोमुरा है जो कि प्रेडिक्ट करता है कि कितना जीडीपी हो सकता है, तो रिसेंटली उन्होंने बोला है कि पावर क्राइसिस की वजह से चाइना की जो ग्रोथ है 2021 में, उसमें आपका 0.5% की गिरावट होगी। मतलब सिर्फ और सिर्फ पावर का जो इंपैक्ट है उसकी वजह से सोचिए हाफ अ परसेंट जो जीडीपी है उसमें गिरावट होगी। तो अब होगा इसका 7.7%, पहले 8% से ऊपर का अनुमान था। इनफैक्ट यहां पर बताया जा रहा है कि ये जो क्राइसिस आया है चाइना के अंदर, उसका असर आपको हर एक सेक्टर में देखने को मिलेगा। अब, अब अभी देश भर में जितने भी सेक्टर्स होते हैं, स्पेशली यहां पर मैं बात करूं तो कुछ टेक्नोलॉजी वाले सेक्टर हो गए, सबसे ज्यादा इंपैक्ट टेक्नोलॉजी के सेक्टर में देखने को मिला है। स्पेशली आपको पता होगा जो एप्पल है उसका जो प्रोडक्ट सप्लाई किया जाता है पेगाट्रॉन कॉर्पोरेशन, इन्होंने यहां पर क्या किया था कि एनर्जी सेव करने के लिए कई मेजर्स लिए थे और इसकी वजह से जो प्रोडक्शन है एप्पल के प्रोडक्ट्स का उसमें गिरावट आई है। इसके अलावा एक टेक्नोलॉजी है एएसई टेक्नोलॉजी होल्डिंग, ये कंपनी है जो कि वर्ल्ड में सबसे ज्यादा चिप, चिप बनाती है, चिप पैक के पैकेजर है, और उसका अगर आप देखोगे तो कई दिनों तक उन्होंने अपना प्रोडक्शन हॉल्ट कर दिया था। तो यहां पर जो क्राइसिस है उसका सबसे ज्यादा इंपैक्ट जो टेक्नोलॉजी वाला सेक्टर है वहां पर देखने को मिल रहा है। दूसरे नंबर पर है auto sector. Auto sector already देखोगे तो मुश्किल से गुजर रहा था कोविड के समय और धीरे धीरे यहां पर डिमांड पिक हो रही थी, लेकिन ऑटो के अंदर अगेन चिप का इस्तेमाल हो सकता है। और चाइना जो है वहां पर ग्लोबल ऑटो मेकर है एक प्रकार से, बहुत सारे जो जो कार कंपनीज हैं वो चाइना के अंदर देखने को मिलते हैं, वहां पर बहुत सारे कंपोनेंट बनाए जाते हैं। तो अगर चाइना के अंदर जो ऑटो ऑटो सेक्टर का जो कंपोनेंट नहीं बनाया जाएगा तो विश्व भर में उसकी सप्लाई नहीं हो पाएगी और आप कह सकते हो कि यहां पर कार मैन्युफैक्चरिंग में भी एक एक असर आपको देखने को मिल सकता है। इनफैक्ट यहां पर जो टोयोटा कंपनी है उन्होंने अपने ऑलरेडी जो ऑपरेशंस है उसको काफी हद तक हॉल्ट कर दिया था। इसके अलावा फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में भी यहां पर प्रॉब्लम्स बताई जा रही हैं, स्पेशली यहां पर जो सोयाबीन फॉर कुकिंग ऑयल हो गया, जो मशीन्स का इस्तेमाल किया जाता है डेयरी प्रोडक्ट्स में, ये सारी चीजें पावर से चलती हैं, तो इसकी वजह से भी यहां पर प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। बाकी भी सेक्टर आप देख सकते हो, चाहे पेपर इंडस्ट्री हो, वहां पर बोला जा रहा है कि 10 से 15% का रिडक्शन हो सकता है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री में यहां पर जो चाइनीज मिल्स हैं उन्होंने अपना जो जो प्रोडक्शन है उसको 40% तक गिरा दिया। आप सोच के देखो, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में 40% तक अपना जो प्रोडक्शन है पावर कट की वजह से यहां पर गिरा दिया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स है जिसके ऊपर बहुत ज्यादा इंपैक्ट आएगा और वैसे अगर आप देखोगे तो पूरे इकोनॉमी के ऊपर असर देखने को मिलेगा। तो ये सिचुएशन है, इस समय आप आई होप कि इस, इसको आप रिलेट कर पा रहे होंगे। नेक्स्ट यहां पर क्वेश्चन आपके मन में डेफिनेटली आएगा कि what's behind this power disruption in China. देखिए कई सारे कारण हैं, एक एक करके मैं आपको बताता हूं। वैसे अगर आप देखोगे तो चाइना के अंदर इस तरह का जो प्रॉब्लम है वो कई बार देखने को मिलता है, लेकिन ये जो प्रॉब्लम इस साल है वो सबसे ज्यादा गंभीर है। एक तो यहां पर यह है कि पैंडेमिक के बाद जिस तरह से डिमांड बढ़ा है पूरे विश्व भर में, वो डिमांड को मीट नहीं कर पा रहे हैं। दूसरा प्रॉब्लम यह है कि प्रेसिडेंट शी जिनपिंग उन्होंने प्लेज किया था कि यहां पर जो कोयले का इस्तेमाल है वो वो कम करेंगे, तो इसके लिए रिसेंटली इसका रूल वगैरह निकाला गया था और करीब मार्च के महीने से आप कह सकते हो कि जो कोयले की खपत है चाइना के अंदर उसको कम करने की कोशिश की गई है। और वैसे अगर आप देखोगे तो चाइना में आधे से ज़्यादा जो बिजली का प्रोडक्शन होता है वो कोयले के माध्यम से होता है। तो आप सोच के देखिए, अगर कोयले के माध्यम से इतना प्रोडक्शन होता है और, और वो लोग कोयले की खपत को कम करेंगे तो जाहिर सी बात है कि पावर का जो जनरेशन है वो कम होगा। और एक तरफ पावर पावर प्रोडक्शन कम हो रहा है, दूसरी तरफ विश्व के अंदर डिमांड बढ़ रही है, तो इसकी वजह से ये पूरा क्राइसिस हो रहा है। इसके अलावा चाइना में एक और प्रॉब्लम यह है, जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि इतने सारे जो देश हैं, विश्व जो है वो काफ़ी हद तक चाइनीज गुड्स के ऊपर अब डिपेंडेंट हो गया। वो तो धीरे-धीरे अब आगे चलकर फ्यूचर में जब फैक्ट्रीज भारत में शिफ्ट होंगी, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में शिफ्ट होंगी, तब यहाँ पर डिपेंडेंसी कम होगी। अचानक से तो आप डिपेंडेंसी कम कर नहीं सकते हो, लेकिन अभी भी क्योंकि चाइनीज गुड्स के ऊपर डिपेंडेंट है और वहां पर प्रोडक्शन नहीं होगा तो इसकी वजह से प्रॉब्लम आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा आप यहां पर देख सकते हो कि डिमांड इंक्रीज होने की वजह से चाइना के बहुत सारे जो फैक्ट्रीज हैं उन्होंने अपना, अपना जो यूजेज है उसको बढ़ा दिया था। अब फैक्ट्रीज में पूरा पावर जा रहा था कई सारे फैक्ट्रीज में, जिसकी वजह से बाकी जगह जहां सप्लाई होनी थी पावर की वो नहीं हो पाई। एज, एज अ रिजल्ट आप कह सकते हो चाइना आज के डेट में एक ऐसे मोड़ पर पहुंच चुका है कि बिना ज्यादा कोयला जलाए वो अपने फैक्ट्रीज को चला नहीं सकता। यहां पर जब तक वो कोयला नहीं, नहीं यूज करेगा तब तक आज के डेट में तो बहुत ज्यादा मुश्किल होने वाली है। फर्दर एक और प्रॉब्लम ये हुआ है कि ऑस्ट्रेलिया से जो कोयला आता था चाइना के अंदर, ऑस्ट्रेलिया में आपको बता दूं सेकंड बिगेस्ट एक्सपोर्टर है कोयले का, और अगर वहां से कोयला नहीं आ रहा है क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के साथ डिप्लोमेटिक टेंशंस देखने को मिल रहे हैं, तो ये, ये रुका हुआ है। इसके अलावा क्या हुआ है कि विश्व भर में जो कोयले के दाम बढ़ गए हैं, डबल हो गया है कोयले का प्राइस। अब कोयले का प्राइस डबल होने से क्या हुआ है कि जो, जो पावर स्टेशन कोयले का इस्तेमाल करते हैं उनका मार्जिन बढ़ जाएगा, उनका कॉस्टिंग बढ़ जाएगा, तो वो लोग पावर प्रोडक्शन ही नहीं करना चाहते क्योंकि उनका कॉस्टिंग बढ़ गया है। और इसकी वजह से बहुत सारे जो को, कोल प्लांट्स हैं वो अपने आप को शट डाउन कर दिए हैं, तो उसकी वजह से भी जो प्रोडक्शन है इलेक्ट्रिसिटी का वो नहीं हो पा रहा है। अब क्वेश्चन ये आता है कि चाइना ऐसे शांत तो बैठेगा नहीं, चाइना क्या कर रहा है इस सारी चीज़ों को लेकर। तो अभी के लिए चाइना का ये कहना है कि हमने कजाकिस्तान, साउथ अफ्रीका, मोजाम्बिक यहाँ से कोयला मंगाना स्टार्ट कर दिया है और बहुत ही जल्द इंडोनेशिया, रशिया और मंगोलिया से भी कोयला मंगाएंगे। कई सारे एक्सपर्ट्स का कहना है कि जो ऑस्ट्रेलिया पर कुछ पाबंदी लगाई गई थी उसको रिलैक्स किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर जो चाइनीज गवर्नमेंट है वो रैशनिंग कर रही है पावर इलेक्ट्रिसिटी का। अब देखो रैशनिंग का मतलब क्या होता है, जहां पर इलेक्ट्रिसिटी की कम आवश्यकता है वहां से इलेक्ट्रिसिटी को शिफ्ट किया जाता है उन जगहों पर जहां पर इलेक्ट्रिसिटी की ज्यादा आवश्यकता है। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल बताऊं, जियांगसू प्रोविंस है चाइना के अंदर, वहां की जो स्ट्रीट लाइट्स हैं उसको टर्न ऑफ कर दिया गया है। इनफैक्ट बहुत सारे नॉर्दर्न प्रोविंसेस है वहां पर ट्रैफिक लाइट को भी बंद कर दिया गया है ताकि पावर को सेव किया जा सके। कई सारे ऐसे अपार्टमेंट्स हैं, बिल्डिंग्स हैं जहां पर जो एलिवेटर्स हैं उसको भी बंद कर दिया गया है। बोला गया है घरों में कि आप अपना एयर कंडीशनर जो है उसको सही से इस्तेमाल करिए। इंडस्ट्रियल यूनिट्स को बोला गया है कि जब पीक टाइम होता है पावर कंजम्पशन का, वहां पर आप अपने कंजम्पशन को रोक दीजिए। तो ये स्थिति चल रही है इस समय चाइना के अंदर। देखते हैं क्या होता है। जाहिर सी बात है चाइना में प्रॉब्लम है, भारत में भी हमने कई बार डिस्कस किया है, दो तीन वीडियोस ऑलरेडी बन चुके हैं। तो यहां पर ये अचानक से आप देखोगे ना तो ये प्रॉब्लम हो रहा है। और इसका एक सबसे बड़ा कारण तो मैं यही कहूंगा कि पैंडेमिक के बात यहाँ पर अनुमान नहीं था किसी को, जो डिमांड है वो इतनी ज़्यादा बढ़ जाएगी। हर एक चीज़ की डिमांड बढ़ी है, लोग कंजम्पशन करना चाहते हैं, बाहर जाना चाहते हैं, ये एक सबसे बड़ा फैक्टर है आप कह सकते हो। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन देखिए, अभी हम सप्लाई चेन के बारे में बात कर रहे थे, तो यहाँ पर क्या हुआ है कि चाइना को काउंटर करने के लिए एक एक इनिशिएटिव चलाया गया जिसका नाम है सप्लाई चेन रिजिलियंस इनिशिएटिव, ताकि जो डिपेंडेंसी है चाइना के ऊपर कम की जाए। तो भारत इसके अंदर शामिल है, लेकिन भारत के साथ और वो कौन से दो देश हैं ये आपको यहां पर बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.